अंग्रेजों ने इस देश में बहुत सारे कानून बनाये थे डिवाइड और रूल करने के लिए लूटने और बांटने के लिए लेकिन कांग्रेश ने भी बहुत से कानून बनाये इस देश को डिवाइड और रूल करने के लिए और लूटने और बांटने के लिए 1991 में पहला कानून बनाया Places of Worship Act और हिंदू जैन बौध सिख के लिए कोट का दर्वाजा बंद कर दिया 1992 में दूसरा कानून बनाया इस देश को हिंदू और मुस्लिम में बांट दिया आलब संख्यक बाउसंख्यक में बांट दिया हिंदू ला हिंदू जैन बौध सिख पे लागू होता है लेकिन हिंदू को मिजर्टी बना दिया सिख जैन बौध को मैनाटी बना दिया यह इसकी डिवाइड और रूल की पॉलिटिक्स थी और तीसरा जो सबसे घटिया कानून बनाया कांगरेस ने 1995 में जिसको कहते हैं वक पैर जिसको मैंने सुप्रिम कोट में चैलेंज किया और इसकी अगली सुनवाइब सुप्रीम कोट में हो गी क्योंकि हएक है टांप्रवाइशन फाइल कर दिया है कि मैटर है क्यों सब्सक्राइक मुदिन का सारह के सारे वो भी मुस्लिम और उसके पास इतनी पावर दिया हुआ है कि किसी भी जमीन पे जाके कहदे ये जमीन वक्फ की है तो आप उसके आरडर के खिलाफ उसके नोटिस के खिलाफ नियरबाई कोट में भी नहीं जा सकते आपको जाना पड़ेगा वक्फ ट्रेबूनल में कहने का मत प्रपोर है और वहां जाके अपनी सफाई देनी पड़ीगे तिससा बोड इसे मोड़ के सामने जिसने कहाई जमीन वक्फ की है तो वहभोड शोर हो गया वही वpl Cart दरोगा बन गया वही वख बोड जज बन गया वही वखिल बन चुका है ऐसा कानून हिंदू के लिए नहीं है ऐसा कानून जैन के लिए नहीं है ऐसा कानून बौध के लिए नहीं है ऐसा कानून यहुदियों के लिए नहीं है ऐसा कानून पारसियों के लिए नहीं किसी के लि भी नहीं करना उसको जहां मन चाहे वहां वो नोटिस इशू कर दे इसके चक्कर में यह वकबोड वसूली कर रहा है लोगों को धमकाता है कि हम इसको वक्त की प्रॉपर्टी डिकलेर कर देंगे लोगों उसे पैसा लेता है गरीबों का धर्मांतर करा रहा है आदिवासी एरि लोग रहते हैं गरीब रहते हैं जिनको नियम कानून ज्यादा नहीं पता वहां पर यह कारण भी बन गया है इसलिए मैं कह रहा हूं यह कानून खतम होना चाहिए घटिया कानून बनाना सबसे बड़ा राष्ट दो है और घटिया कानूनों के खिलाप चुप रहना भी सब कानून से बड़ा राष्ट दो हैं मैं इस देश के साنसुदों से निवेधन करता हूं विधाइकों से निवेधन करता हूं इस घटिया कानून के खिलाप बोलिए 1991 के प्लेशसाफ वर्शिप एट के खिलाप बोलिये 1992 के Arg improves चिलाफ बोलिये और 1995 उतने ही दोसी वो लोग है जो इस कानून पे मौन है जो लोग इस कानून के खिलाफ चुप हैं मैं उनको देश भक्त नहीं मानता घटिया कानून बनाना देश द्रो है तो घटिया कानूनों पे चुप रहना भी देश द्रो है घटिया कानूनों के खिलाफ न बोलना भी में आती छी, लेकिन केवल Muslims के लिए ऐसा कानून? बागी किसी को ऐसा कानून नहीं? क्या हिंदु इस देस में दूसरे दर्जे के नागरिक है? क्या जैन इस देश में । इस सेकंट क्लास सीडिजिएन है? क्या इस देश के जो striis, यहूदि हैं second class citizen है यह सब बराबर है तो कानून सब के लिए एक होना चाहिए कानून सब के लिए common होना चाहिए इस तरीके से Muslim के लिए कानून अलग से यह देश की एक्ता-क्षंड़ता के खिलाफ है Constitution के basic structure के खिलाफ है इसलिए इस कानून को मैंने चैलेंज किया है, मैं सबसे निवेदन करता हूँ, इस कानून के खिलाफ बोलिये, सोसल मीडिया में बोलिये, पब्लिकली बोलिये, सडक पे उतरिये, सांसुदों का गहराओ करिये, अपने विधायकों का गहराओ करिये, क्योंकि ये समाधान सडक संसद सुप्रिम कोर्ट से होगा आप अगर संसद नहीं है सुप्रिम कोर्ट नहीं आ सकते हैं तो कम सड़क पे उतरिए इन तीनों कानूनों के खिलाब बोलिए 1991 का प्लेसे जाब वर्शिप एक्ट 1992 का माइनर्टी कमिशन एक्ट और 1995 का वकपेट इन तीनों कानूनों को खतम करने के खिलाब आवाज उठाईए जय हिंद जय भारत